कुसम सरोबर है जो भगवान कृष्ण राधा रानी और कुसम नाम की जो सखी थी उनके साथ यहां कृड़ा करते थे फेड़ा मतलब खेलते थे बागवान राधा रानी और जो सख्या थी यह बड़ा प्राचीन स्टल है गोवर्धन में पढ़ता है गोवर्धन की परक्रमा करते हैं 21 किलोमीटर का तवाता यह उसम सरोबा प्राचीन स्टल है कथा वागवतों में इसका लेख है और बड़ा सु झाल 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 प्राचीन परवत इनको गर्राज महराज कहा जाता है जो भगवान ने इंद्र का मान वर्दन किया ठाइब और इनको अपनी ये वाली उंगली पर धारण किया था भगवान ने इनको कहते गो वर्दन गर्राज जी माराज जितने वी ब्रजवाजी है सब इनी कि पूजा करते हैं जिस समय इंद्र ने बहुत बारिस किया ब्रजवासीव को परिशान किया तो भगवान ने इंद्र का मान वर्दन करने के लिए गिर्राज माराज को अपनी किनकी उगली पे धारण किया, ब्रेजवासियों की रच्छा की और इंद्र का मानवर्दन किया, यह वोई प्राचे निस्तल है, गोई ठाकुर्जी का धाम है, आज साड़े पांच जजार वर्स पूर्व की ये बात है, साड़े पांच जजार वर्स पूर्व अगवा गोवर्दन गिर्राज जी की परक्रमा करने का पुन्य प्राप्त हुआ, और यह आज गोवर्दन गिर्राज महाराज में आए हैं, यह देखिए, आपको एकदम लाइब दर्शन कराते हुए हम गोवर्दन गिर्राज महाराज का, यह वही गोवर्दन गिर्राज महाराज है जो भगवान कृष्ण ने अपनी उंगली पे इनको धारण किया था बड़ा सुन्दर ही द्रश्य है ब्रिजमंडल का मत्रवा ब्रिंदावन गोवर्धन के आज यात्रा पर निकले हैं वह यह हमारे और हम इनके साथ हैं हम इनके सार्थ हैं सार्थ इमेंस ड्राइवर वह यह भी देखिए राधे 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 अभी हम आपको सब दखाएंगे और वह हमारी यात्रा है आज पूरे दिन हम यात्रा पर निकले हैं अभी प्रिशाद पाया है नास्ता किया है उसके बाद हम अपनी गोवर्धन की या पहराज के दर्शन लाइव और ये भाईया हमारे यात्रा पर निकले हैं इनके साथ साथ हम भी यात्रा कर रहे हैं बड़ा सुन्दर नयारा है और थोड़ा सा और अच्छे से दर्शन कर शुन्दर अध्वुत गो माताव की सेवा होती है यहां पर